नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हर समय ठकान का महसूस होना, हाथ पैर ठंडे हो जाना, कभी कभी चक्कर आ जाना शरीर में आईरन की कमी की निशानी हो सकती है आईरन शरीर के लिए ऐसा जरूरी तत्व है जो सेहत के लिए नुकसान दायक हो सकता है आइरन की कमी की वज़ा से एनीमिया का रिस्क भी बढ़ जाता है जो महिलाओं की सेहत के लिए सही नहीं माना जाता आजकल लो आइरन और हीमोगलोवन की समस्या बहुत आम होती जा रही है जिन लोगों को हार्मोन इशू, इनफर्टिलिटी, मोटापा, कब्ज, बवासीर या लीवर की बीमारी होती है उनके शरीर में ज्यादा तर आइरन की कमी होती है ऐसे में ये दादी मा के नुस्खे लो आइरन और हीमोगलोवन के इस तर को बढ़ाने में मदद कर सकते हैं नमबर एक, आमला और शहिद आमला में विटामिन C और आइरन भरपूर मातरा में पाया जाता है रोजाना आमला का सेवन करना लो हीमोगलोवन में फायदेमन हो सकता है और शरीर में रेड बलड सेल्स की मातरा को भी बढ़ाने में मदद कर सकता है आमला और शहिद के कॉंबिनेशन के बेहतर पैणाम के लिए सुबा सेवन करने की सला दी गई है जिनें अर्थराइटिस की समस्या है उन्हें आमले के सेवन से बचना चाहिए और जिनका बलड शुगर लेवल कम रहता है उन्हें कसूरी मेथी का सेवन करने से बचना चाहिए मेथी के बीजों के पानी का सेवन करना भी आयरन की कमी को दूर करने में मदद करता है इसके लिए मेथी के बीजों को रात भर पानी में भिगोकर रख दें और फिर छान कर पानी का सेवन कर सकते हैं साथ ही आप मेथी के बीजों के पानी से चावल या खाना पकाने में भी इस्तिमाल कर सकती हैं 3. कद्दू, तिल और सर्सों के बीज कद्दू तिल और सरसों के बीजों के मिश्रण का सेवन करना भी आयरन की कमी को दूर करने में मदद करता है इन बीजों में आयरन की भरपूर मात्रा होती है जो शरीर में हीमोगलविन बढ़ाने में मदद करता है डाइट में कद्दू के बीजों को शामिल करने से रेड बलड सेल्स के उत्पादन में मदद मिलती है इन सभी बीजों को एक जैसी मात्रा में मिलाकर रोजाना सुबा के समय खाना फायदेमंद हो सकता है नमबर चार हरी सबजिया आइरन की कमी को दूर करने के लिए हरी पतेदार सबजियों का सेवन करने की सला दी जाती है क्योंकि हरी सबजियों में आइरन की मात्रा भरपूर होती है जो शरीर में रेड सेल्स को बनाने में मदद करता है नमबर चार डाल और फलिया आईरन की कमी को दूर करने के लिए सफेद चने, सोयबीन, मसूर की दाल, चना दाल, आदी का सेवन करना चाहिए क्योंकि इन में आईरन के साथ प्रोटीन भी भरपूर मातरा में होती है जो मासपेशियों को मजबूत करने में मदद करता है इस वीडियो का मकसद सिफ जानकारी देना है स्वास्त से जुड़ी सला या चांच के लिए किसी पेशेवार डॉक्कर से बात करें उम्मीद है आपको हमारे दोरा दी गई जानकारी पसंद आई होगी आगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें मेरे साथ वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैंक्स पो वाचिंग